हेमंत सरकार को अपदस्थ करने और कैश कांड मामले में फंसे कांग्रेस से निलंबित विधायक नमन विक्सल कोंगाड़ी से आज ED ने तकरीबन 10 घंटे पूछताछ की है। पूछताछ के बाद नमन विक्सल कोंगाड़ी ने कहा है कि ED ने जो जिन सवालों का जवाब जानना चाहती है वो अपने तरफ से उन्होंने जवाब दिया है और आने वाले दिनों में ED जिस तरह की सहयोग इनसे चाहेगी पूरा सहयोग दिया जाएगा।
कांग्रेस के निलंबित विधायक नमन विक्सल कोंगाड़ी से मंगलवार को ED ने तकरीबन 10 घंटे पूछताछ की है। ED ने नमन विक्सल से भी कोलकाता में पिछले साल 30 जुलाई को गिरफ्तारी और उनचास लाख रुपए की बरामदगी से संबंधित सवाल किए। मीडिया से बातचीत के दौरान कोंगाड़ी ने बताया कि कोलकाता में बरामद उनचास लाख रुपयों में उनके रुपए भी थे। उन्होंने अपने दोस्त से कर्ज लिया था और वे इससे संबंधित जानकारी ED को दी है। वहीं पार्टी से छह वर्ष के लिए निष्कासित किए जाने और पार्टी के द्वारा दरकिनार किए जाने का दर्द भी नमन विक्सल के चेहरे पर देखने को मिला। उन्होंने कहा कि वो लगातार प्रयास कर रहे हैं कि पार्टी के बड़े नेताओं से मुलाकात कर वो अपनी वफादारी साबित कर सकें। इसका लगातार प्रयास किया जा रहा है।
अभी तक तो हमें कोई अधिकृत चिट्ठी नहीं मिली है, लेकिन पार्टी से मैं निलंबित हूँ, लेकिन पार्टी का
पार्ट हो।
वफादार हूँ और जहाँ भी पार्टी विचारधारा के लिए जाना होगा, लड़ाई लड़ना होगा, मैं अभी भी लड़ाई लड़ रहा हूँ और मेरे खिलाफ जो निराधार आरोप लगा है उसे साबित करने का मैं प्रयास कर रहा हूँ। तो केस से संबंधित रहा है और ख़ासकर आय का स्रोत, पर्पस और जो अनूप सिंह जी ने जो आरोप लगाया है उस आरोप की सत्यता पर ही बातें हुई हैं।
इधर भी देख के
संदीप आईडी नीचे कर।
आपने क्या क्या
तो बस इन्हीं तीन इशू पर सवाल हुआ है।
कितने सवाल लगभग थे नमन जी?
याद नहीं बता पाऊँगा,
मतलब मोटा मोटी दस बीस पचास सौ दो सौ पाँच सौ।
काफ़ी सवाल पूछे गए।
काफ़ी काफ़ी सवाल था
मतलब यही तीन
ऐसे ऐसे एक आध सवाल जो आपको उलझा दिए या लगा कि ये सवाल उचित नहीं है, अनूप सिंह ने गलत सवाल ही।
और कभी-कभी तो जवाब पर भी
सवाल पैदा होते हैं।
सवाल पैदा होते हैं, लेकिन मैंने प्रयास किया कि सभी सवालों का जवाब मैं सही सही और जो सत्य है उसी को मैंने रखा है। और चूँकि ये हमारे देश की एक सर्वोच्च संस्था है जांच एजेंसी के रूप में, इस पर हमारे देश बहुत भरोसा करता है, और जो जवाब मैंने दिया है, अब देखते हैं आगे उस पर क्या निष्कर्ष होता है।
न, नमन जी, एक सवाल इसी में आपसे कि आप इरफान जी या राजेश जी से जो सवाल पूछे गए, आपसे आज पूछे गए होंगे, क्या कुछ ऐसे सवाल थे जो कि तीनों से लगा कि समान सवाल थे, आप लोगों ने चर्चा भी जरूर किया होगा आपस में?
चूँकि हमको लगता है तीनों से समान ही सवाल थे, चूँकि जो आरोप लगाए हैं अनूप सिंह जी ने, वो समान आरोप है, सेम आरोप है और केस का स्रोत तीनों का अलग-अलग स्रोत हो सकता है और पर्पस तो एक ही था।
हम्म, हम्म। अच्छा, आपके पैसों के स्रोत क्या बताए? जैसे कुछ लोग कह रहे थे माइनिंग के इरफान जी के थे, कहीं और के पैसे Rajesh kachhap जी के माइनिंग, माइनिंग के थे, आपने क्या बताया, कहाँ के पैसे थे
Rajesh kachhap के माइनिंग के।
मेरे आय के स्रोत अपना दिखाए थे और अपने मित्र से हम उधार के रूप में लिए हुए थे।
लिए?
दरअसल 30 जुलाई 2022 को कांग्रेस के तीन विधायक डॉक्टर Irfan Ansari, Rajesh kachhap, नमन विक्सल कोंगाड़ी को कोलकाता पुलिस ने तकरीबन उनचास लाख रुपए के साथ गिरफ्तार किया था। घटना के एक दिन बाद 31 जुलाई 2022 को कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की मौजूदगी में कांग्रेस के ही विधायक जयमंगल सिंह उर्फ अनूप सिंह ने अलगोड़ा थाना में जीरो एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इस एफआईआर की माने तो अनूप सिंह के तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि इन तीनों विधायकों ने हेमंत सोरेन सरकार को अपदस्थ करने के लिए 10 करोड़ और एक मंत्री पद का ऑफर दिया था। हालांकि इस आरोप से ये तीनों विधायक अब तक इनकार करते रहे हैं और आनन फानन में यह घटना सामने आने के बाद कांग्रेस पार्टी ने इन तीनों विधायकों को निलंबित भी कर रखा है। वहीं 6 और 7 फरवरी को 9 से 10 घंटे डॉक्टर Irfan Ansari और Rajesh kachhap से ED पूछताछ कर चुकी है और आज नमन विक्सल कोंगाड़ी से ED ने भी 10 घंटे तकरीबन पूछताछ की है। सूत्रों की माने तो Irfan Ansari और Rajesh kachhap के बीच जो ED की पूछताछ हुई है, कहीं ना कहीं इनके जो जवाब ED के अधिकारियों को मिले हैं वो मैच नहीं कर रहे हैं। वहीं आज नमन विक्सल कोंगाड़ी से जो पूछताछ की है, की गई है, उसको लेकर ED कितनी संतुष्ट नज़र आती है और आने वाले समय में इन तीनों विधायकों का भविष्य क्या होगा, इसके लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। सुजीत कुमार, रांची, पंजाब केसरी टीवी।